Hello everyone, very very good evening and welcome to Sarkari exam Wala. आ, दोस्तों आज हमारा जो क्लास है ये पार्ट नंबर टू है। ओके, जैसा कि ये हमारा जो एग्जाम है ये आपका U P R O A R O exam के लिए है, फिर यू पी एस आई के लिए है, पुलिस के लिए है और लेखपाल एग्जाम के लिए है। ठीक है, इन सभी को हम एक साथ कंबाइंड इसलिए किए हैं क्योंकि क्या है कि सभी मतलब लेवल देखा जाए क्वेश्चन का तो लगभग सेम होता है। ठीक है, बाकी जब भी एग्जाम आपका होगा, ठीक है, जैसे आर ओ ए आर ओ का आपका अगस्त में है, है ना, तो जब भी एग्जाम होगा उसके एक डेढ़ महीना पहले, दो महीना पहले हम क्या करेंगे कि टारगेटेड बैच लेकर आएंगे, उसके लिए टारगेटेड क्लासेस होंगे। ठीक है, तो ये जीके का क्वेश्चन होगा जिसमें हम आ, हिंदी में हम कवर कर रहे होंगे और ये एम सी क्यू टाइप होगा, जिस प्रकार से आपको एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। ठीक है, एक क्वेश्चंस विद चार ऑप्शंस रहेंगे। ठीक है, तो ये हमारा पार्ट नंबर टू है और ये दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए हम अपनी क्लास को शुरू करते हैं। इससे पहले जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको जितने भी वीडियो की वीडियो अपडेट हो हमारे चैनल पे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, निम्न में से कौन सा स्थान स्टील निर्माण से संबंधित नहीं है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी इजी भी बोल सकते हैं और इम्पोर्टेंट भी है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा आपका कि कौन सा जो स्थान है वो स्टील निर्माण से संबंधित नहीं है, तो ये सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, झरिया झारखंड। झरिया झारखंड जो है वो स्टील निर्माण से संबंधित नहीं है बच्चों, क्योंकि झरिया जो है वो कोयला की नगरी बोला जाता है उसको, वहाँ उस स्थान को, झरिया को, जो कि धनबाद में है, झारखंड के धनबाद जिला में है। तो झरिया जो है ये कोयला के लिए फेमस है, ठीक है, ना कि स्टील के लिए। तो ये तो आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट वन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? जिन स्टूडेंट को आंसर मालूम होगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आंसर कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा भी कोई भी क्वेश्चन होगा आप अराइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो है आपका डी, अशोका पिलर सारनाथ। सारनाथ में स्थित जो अशोका स्तंभ है वो भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन, निम्न में से किस पर्वतीय स्थान की ऊंचाई समुद्र तल से सबसे अधिक है? तो इन चारों में से आपको बताना है कि सब किसकी ऊंचाई जो है वो समुद्र तल से सबसे अधिक है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो है आपका ऊटी। ठीक है, ऊटी की जो है वो सबसे अधिक है, तो कितना है? तो दार्जिलिंग का यहाँ पे है बच्चों दो हज़ार पचास। ऊटी के बारे में अगर हम बात करेंगे तो आपका बाईस सौ चालीस जो है वो समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है। शिमला के बारे में बात करेंगे वो है आपका बाईस सौ दो एंड आपका डलहौजी के बारे में बात करेंगे तो उन्नीस सौ सत्तर। ठीक है, ये ईस्वी के बारे में बात नहीं हो रही है, ईस्वी दो हज़ार पचास तो है नहीं अभी, है ना।
तो ये अब ये बात नहीं हो रही है, यहाँ पे बात क्या हो रही है, ऊंचाई के बारे में बात हो रही है, ऊंचाई। तो यहाँ पे अगर इन चारों में से हम देखेंगे बच्चों तो बाईस सौ चालीस जो है ये सबसे अधिक है। Then B जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन, निम्न में से किस एक की संस्तुति के आधार पर मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधानों को भारत के संविधान में जोड़ा गया था? जैसे कि कोई भी काम के लिए ना एक आयोग या कमेटी गठन की जाती है ना, तो इसमें बताना है कि मूल कर्तव्य में जो प्रावधान है उसके लिए किस कमेटी का गठन किया गया था, ये अक्सर आपको एग्जाम में देखने को मिलता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना वो है आपका स्वर्ण सिंह कमेटी। स्वर्ण सिंह कमेटी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे हिंदी में लिखा आएगा स्वर्ण सिंह कमेटी, है ना, ये आप यहाँ पे ध्यान रखना। आप नोट डाउन भी कर सकते हो जो भी क्वेश्चंस आपको लग रहा है कि बिल्कुल मतलब जो आप लग रहा है कि यहाँ पे आप नहीं पढ़े हो कहीं, आपको यहाँ पे देखने को मिला है, तो आप उसको नोट डाउन भी कर सकते हो। तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति के आधार पर ही मूल कर्तव्यों में संबंधित प्रावधान जो है वो जोड़ा गया। तो ये कौन से संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो ये बयालीसवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के द्वारा जो है ये हमारे संविधान में जोड़ा गया था। ठीक है, तो अगर कमेटी के बारे में बात हो रही है बच्चों तो यहाँ पे आपको बताना है स्वर्ण सिंह समिति। लेकिन अगर यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट संविधान संशोधन के बारे में बात हो रही होगी तो ये आपका हो जाएगा बयालीसवां संविधान संशोधन नाइनटीन सेवेंटी सिक्स। कुछ अन्य के बारे में हम बात करेंगे, कुछ अन्य कमेटी के बारे में बात कर लेंगे यहाँ पे, जो आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा, जैसे कि पंचायती राज। अगर हम बात करेंगे पंचायती राज के बारे में तो ये किस कमेटी के रिकमेंडेशन पर आया था? तो ये आपका बलवंत राय। बच्चे अक्सर कंफ्यूज कर जाते हैं मूल कर्तव्य में और पंचायती राज में, है ना, तो ये आपको ध्यान में रखना है। बलवंत राय मेहता के रिकमेंडेशन पर जो है वो पंचायती राज के जो प्रावधान है वो यहाँ पे ऐड किया गया। ठीक है, और मूल कर्तव्य जो है वो आपका कौन सा हो गया? स्वर्ण सिंह समिति। अगर हम बात करेंगे केंद्र संगठन के पुनर्गठन के बारे में तो वो किस कमेटी से जुड़ी हुई है? तो वो आयंगर कमेटी से जुड़ी हुई है। ओके, तो ये आपको तीन जो है वो याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है ये दो आपको याद रखना है, एक तो आपका मूल कर्तव्य वाला और एक पंचायती राज वाला। ठीक है, ये दोनों से ही क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट वन, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इन चार में से आपको बताना है कि कौन सा जो है वो एक साथ मिलान जो किया हुआ है वो सही नहीं है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो है आपका सी, हुमायूं नामा। हुमायूं। बच्चों को क्या लगा, अच्छा ये हुमायूं, हुमायूं से हुमायूं, मतलब ये आंसर सही होगा। नहीं बच्चों, एग्जाम में इतना भी इजी क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। ठीक है, ये यहाँ पे गलत आंसर होगा। हुमायूं नामा जो है वो हुमायूं के द्वारा नहीं लिखा गया था, बल्कि ये किसके द्वारा है? तो ये है आपका गुलबदन बेगम के द्वारा। ठीक है, तो सी आपका यहाँ पे गलत आंसर होगा। तो हुमायूं नामा जो है किसके द्वारा है? तो ये है आपका गुलबदन बेगम। ठीक है, तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करना है आपको।
बाबरनामा जो है वो बाबर हो गया, शाहजहांनामा मोहम्मद ताहिर हो गया, है ना, मोहम्मद ताहिर इनायत खान इनका पूरा नाम है। और तुजुक ए जहांगीरी जो है वो जहांगीर के द्वारा लिखा गया है। तो हुमायूं नामा गुलबदन बेगम के द्वारा जो है यहाँ ये संबंधित है इससे। नेक्स्ट वन, भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे है? अनु आर्टिकल्स तीन सौ अड़सठ, ये एक वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है, तो जल्द आपको पता है तो आप बता सकते हो। तो तीन सौ अड़सठ ये जो आर्टिकल्स है बच्चों, ये आपका संविधान संशोधन की प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है। आर्टिकल्स तीन सौ अड़सठ, इसके द्वारा क्या होता है कि संसद को ये शक्ति प्राप्त है कि वो संविधान में जरूरत जहां भी लगे वहां पे वो संशोधन जो है वो कर सकता है। ये अधिकार किसके पास है बच्चों? तो ये आपका संसद के पास है। किस अनुच्छेद के तहत? तो ये अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संसद को यह शक्ति प्राप्त है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन, एक एकड़ में कितने वर्ग गज होते हैं? जल्दी से बता सकते हैं आप, आपको पता है तो आंसर। तो यहाँ पे जो होगा ना एक एकड़ में, वो है आपका A is the correct answer, चार हजार आठ सौ चालीस वर्ग गज। ठीक है, चलिए next one, Reserve Bank of India R B I है ना, आर बी आई की स्थापना किस वर्ष हुई है? तो आर बी आई के बारे में अगर हम बात करेंगे तो आर बी आई की स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ पैंतीस में हुई थी। एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में आर बी आई की जो है वो स्थापना हुई थी। ठीक है, एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में हुई थी। और अगर हम राष्ट्रीयकरण के बारे में बात करेंगे, नेशनलाइजेशन के बारे में बात करते हैं, तो राष्ट्रीयकरण जो हुई थी, नेशनलाइजेशन बोलते हैं इसको, तो वो हुआ था आपका एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में नेशनलाइजेशन हुआ था। और इसके प्रथम गवर्नर जो थे, प्रथम गवर्नर आर बी आई के प्रथम गवर्नर, करेंट तो सबको मालूम होता है लेकिन प्रथम हमें नहीं मालूम होता है और अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो प्रथम गवर्नर थे सन ऑसबॉर्न स्मिथ। ठीक है, सर ऑसबॉर्न स्मिथ जो थे इसके प्रथम गवर्नर थे, आर बी आई के प्रथम गवर्नर सन ऑसबॉर्न स्मिथ थे। नेक्स्ट वन, आपको कमेंट में बताना है कि आर बी आई के वर्तमान गवर्नर कौन है। ठीक है, अभी कौन है गवर्नर। उत्तर प्रदेश राज्य का राज्य पक्षी कौन सा है? चूंकि उत्तर प्रदेश का है, यू पी है, यू पी के सारे एग्जाम की तैयारी हो रही है तो आपको ये पता होना चाहिए। कुछ क्वेश्चंस हम यू पी के बारे में भी हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सारस। सारस जो है ना वो उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है। नेक्स्ट वन, किस राज्य सरकार द्वारा सबसे पहले किसानों के लिए प्रमाणित बीज पर प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण की सुविधा आरंभ की गई? डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, जिसे हम बोलते हैं डी बी टी, है ना, D B T, direct benefit transfer. Okay, direct benefit transfer मतलब जो भी लाभ करता होंगे, जिनको पैसा मिलना होगा, उसके अकाउंट में डायरेक्ट पैसा दे दिया जाएगा, उसके बीच में कोई बिचौलिया जैसी स्थिति जो है वो नहीं रहेगी, डायरेक्ट उसके अकाउंट में ही पैसा डाला जाएगा, ताकि सरकार जितना पैसा उसके लिए दे रही है वो पूरा का पूरा पैसा जो है वो लाभान्वित व्यक्ति को मिल सके। ठीक है, इसलिए डी बी टी लाया गया है। तो ये आपको बताना है कि किस राज्य सरकार द्वारा सबसे पहले दिया गया। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट वन, निम्न में से किसने कभी भी भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला है? कभी भी उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला है। तो यहाँ पे हो जाएगा वी पी सिंह। वी पी सिंह जो थे ये कभी भी उप प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने काम नहीं किया था। ये हमारे आठवें प्रधानमंत्री रह चुके हैं ये। ओके, आठवें नंबर के क्या थे? प्रधानमंत्री थे। उप प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने कभी काम नहीं किया है। और ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। यू पी के क्या रह चुके हैं? सी एम भी रह चुके हैं, चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं। ओके, और इन्होंने कभी भी ये उप प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने कार्य नहीं किया था। अगर हम बात करें कि भारत के उप प्रधानमंत्री कौन कौन हैं, तो एक बार मैं आपको रिकॉल कर देती हूँ। सरदार वल्लभ भाई पटेल, मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह, जगजीवन राम, यशवंत राव चौहान, चौधरी देवी लाल, लाल कृष्ण आडवाणी, ये सभी जो थे ये उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार संभाल चुके हैं। लेकिन वी पी सिंह जो थे वो प्रधानमंत्री हैं, वो जो है उप प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं। ठीक है, तो ये भी ये क्वेश्चन ना बहुत बार पूछा गया है और हो सकता है कि आगे भी पूछा जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट वन, किसी विधानसभा में भारत के संविधान के अनुसार कम से कम और अधिक से अधिक कितने सदस्य हो सकते हैं? तो कम से कम अगर हम बात करेंगे विधानसभा जो कि जनता का प्रतिनिधित्व करती है, जनता के प्रतिनिधियों का सदन माना सदन है ये विधानसभा, तो कम से कम जो है वो साठ मेंबर इसमें हो सकते हैं और अधिक के बारे में बात करेंगे तो वो आपका पाँच सौ हो सकता है। तो साठ जो है वो आपका मिनिमम हो गया और पाँच सौ जो हो गया वो आपका मैक्सिमम हो गया। ओके, तो ये जो उल्लेखित किया गया है तो ये आपका अनुच्छेद विधानसभा की जो संरचना है वो आर्टिकल्स एक सौ सत्तर में जो है वो पूरा इसमें मेंशन किया गया है। तो विधानसभा जो है वो किसे किस आर्टिकल्स के तहत? आर्टिकल्स एक सौ सत्तर, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? आपको हमारा क्लास कैसा लग रहा है बच्चों, एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, अब कुछ और आपको चाहिए तो आप जरूर बताना, कुछ और आपको कुछ और क्लासेस चाहिए, आपको क्लास कैसा लग रहा है एक बार आप कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लग रहा है तो लाइक भी कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए। ठीक है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है?
तो ये विश्व जनसंख्या दिवस जो है ये आपका ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। यहाँ पे सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन, निमोनिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? निमोनिया रोग जो है ये हमारे फेफड़े को प्रभावित करती है, क्योंकि ये श्वसन संबंधी रोग है। ये किस प्रकार का रोग है? ये श्वसन संबंधित रोग है, इसलिए ये हमारे फेफड़े को प्रभावित करती है। नेक्स्ट वन, निम्न में से सर्वाधिक सीमाओं वाला देश कौन सा है? सर्वाधिक सीमाओं वाला देश जो है वो आपका है चीन। ठीक है, क्योंकि चीन जो है लगभग चौदह देश को टच करता है। चीन जो है वो चौदह देश को टच करता है। अगर हम ब्राजील के बारे में बात करें तो ब्राजील आपका दस हो गया। कनाडा के बारे में बात करें तो जीरो फोर मतलब चार देश को टच करता है, और भारत जो है वो सात देश को टच करता है। तो इन चारों में से सबसे ज्यादा जो है वो आपका हो गया चीन। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा चौदह देश को यह टच करता है। नेक्स्ट वन, मानव रक्त में प्लाज्मा की लगभग कितनी मात्रा होती है? प्लाज्मा के बारे में बात करेंगे तो लगभग पचपन से साठ प्रतिशत जो है वो मानव रक्त में, ब्लड में जो है वो प्लाज्मा की मात्रा होती है। लगभग कितना होता है बच्चों? तो पचपन से साठ प्रतिशत होता है। अगर हम प्लाज्मा में बात करेंगे तो लगभग प्लाज्मा में जो होता है ना, ये नब्बे परसेंट क्या होता है, ये नब्बे परसेंट होता है आपका पानी मतलब जल, ठीक है। और दस परसेंट में होता है प्रोटीन, दस परसेंट में प्रोटीन होते हैं और कार्बनिक एवं अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। तो प्लाज्मा में नब्बे परसेंट तो आपका जल हो गया और दस परसेंट में प्रोटीन प्लस कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ जो है वो दस परसेंट में ही सभी आते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट वन, पंडित शिव कुमार शर्मा का संबंध संगीत के किस वाद्य से है? तो पंडित शिव कुमार शर्मा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये संतूर वाद्य से संबंधित है। ठीक है, यहाँ पे डी आपका जो होगा ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। संतूर एक कश्मीरी लोक वाद्य है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, कश्मीर से संबंधित है। नेक्स्ट वन, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है वो आपका भारत रत्न है। ठीक है, और दूसरा सर्वोच्च कौन सा है बच्चों? तो वो आपका है पद्म पुरस्कार। ठीक है, जिसमें तीन आते हैं, पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, है ना। स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो है आपका पुरुषोत्तम दास टंडन। ठीक है, प्रथम विधानसभा अध्यक्ष रह चुके हैं पुरुषोत्तम दास टंडन। चलिए नेक्स्ट वन, भारत का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है? सबसे साउथ है ना, सबसे नीचे वाला पूछा जा रहा है। जैसे कि आपका अगर ये भारत है, ठीक है, तो ये आपका नॉर्थ हो गया, ये आपका साउथ हो गया, है ना। तो साउथ के बारे में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर होगा वो होगा इंदिरा पॉइंट। और इंदिरा कॉल जो है ये सबसे उत्तरी छोर है ये, है ना। इंदिरा कॉल सबसे उत्तर, इंदिरा पॉइंट सबसे दक्षिण हो गया आपका, सबसे दक्षिणी छोर जो हो गया वो आपका इंदिरा पॉइंट हो गया। और अगर हम बात करेंगे किबूती के बारे में तो ये आपका पूर्वी छोर हो गया, ये आपका पूर्वी हो गया। और गुहार मोती के बारे में बात करेंगे तो ये आपका पश्चिमी हो गया, है ना। तो सबसे उत्तर हो गया इंदिरा कॉल, सबसे दक्षिण हो गया इंदिरा पॉइंट, पूर्वी हो गया किबिथू और पश्चिमी हो गया गुहार मोती, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन, भारत में जहांगीर का शासनकाल क्या था? यहाँ पे जहांगीर के शासनकाल के बारे में बात हो रहा है। तो जहांगीर का शासनकाल जो था बच्चों वो है आपका सोलह सौ पांच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी। इसका शासनकाल जो था ना वो चित्रकला का स्वर्ण युग माना जाता है इसे, ठीक है। और लेकिन इनकी मृत्यु हो जाती है सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है, है ना। चलिए नेक्स्ट वन, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो यहाँ पे आपको हो जाएगा राज चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, ठीक है, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट वन, लोहे की एक छोटी गोली पानी में डूब जाती है जबकि जहाज पानी पर तैरता है, या सिद्धांत या जो प्रिंसिपल है वो निम्न में से किस वैज्ञानिक के सिद्धांत पर आधारित है? तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा, एक बार मैं आ, कुछ क्वेश्चन पर तो मैं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि आप इसका आंसर करो, ठीक है, लेकिन चलिए मैं बता देती हूँ इसका आंसर क्या होगा। आर्किमिडीज यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आर्किमिडीज के प्लवन के सिद्धांत पर यह आधारित है, ठीक है, प्लवन के सिद्धांत पर जो है ये आधारित है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोल सकते हैं इसे, क्योंकि हो सकता है कि आगे भी आपके एग्जाम में जो है यहाँ से प्रश्न जो है वो बन सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट वन, एपीकल्चर एक वैज्ञानिक विधि है जो उत्पादन से संबंधित है। तो एपीकल्चर जो है वो किसके उत्पादन से संबंधित है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो एपीकल्चर जो है वो शहद के उत्पादन से संबंधित है, मधुमक्खी पालन से संबंधित है। तो मधुमक्खी क्या देती है बच्चों? मधुमक्खी शहद देती है, हनी देती है, है ना। तो यहाँ पे ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं पीसी कल्चर। अगर हम पीसी कल्चर के बारे में बात करें, यहाँ से प्रश्न ना हर एग्जाम में एक एक क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर देखे होंगे तो आपको पता चल पा रहा होगा। पीसी कल्चर तो ये किससे संबंधित है? ये मत्स्य पालन से संबंधित है, मतलब मछली पालन से, ठीक है। वीटी कल्चर, वीटी कल्चर किससे संबंधित है? वीटी कल्चर तो ये आपका संबंधित है अंगूर के उत्पादन से, अंगूर से, ठीक है। सेरीकल्चर, सेरीकल्चर, तो सेरीकल्चर किससे है? ये रेशम से संबंधित है, ठीक है, रेशम उत्पादन से। हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर तो ये किससे संबंधित है? ये फलों के उत्पादन से संबंधित है, ठीक है, फलों की कृषि से संबंधित है। तो ये आपको याद रखना है, pisciculture, viticulture, sericulture, horticulture, apiculture, ठीक है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट थे वो मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर कर दिया है। चलिए नेक्स्ट वन, ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा जो सही आंसर होगा ना वो है आपका डी, सोम एवं इस पेय पर नामांकित देवता पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में पुरुष और महिला साक्षरता दर में अधिकतम अंतर है? तो यहाँ पे जो होगा आपका करेक्ट आंसर वो है आपका उत्तर प्रदेश में, बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सबसे ज्यादा अंतर है यहाँ पे महिला और पुरुष में, ठीक है। क्या कितना अंतर है? तो उत्तर प्रदेश में अगर हम दो हज़ार ग्यारह के अनुसार बात करेंगे तो टोटल जो साक्षरता है वो आपका सड़सठ पॉइंट सात प्रतिशत है, मतलब टोटल लिटरेसी रेट जो है ना, total literacy rate total literacy rate जो है वो सड़सठ पॉइंट सात प्रतिशत है। लेकिन अगर हम मेल के बारे में बात करेंगे, मतलब पुरुष के बारे में बात करेंगे, तो पुरुष का जो यहाँ पे साक्षरता दर है वो सतहत्तर पॉइंट तीन प्रतिशत है। और अगर हम महिला के बारे में बात करेंगे, फीमेल के बारे में यहाँ पे बात कर रहे होंगे, तो उनसठ पॉइंट एक है। तो आप देख पा रहे हो कि कितना ज्यादा डिफरेंस है मेल और फीमेल के लिटरेसी रेट में, है ना बच्चों। चलिए नेक्स्ट वन, वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध सम्राट बताया, वह स्तंभ का क्या नाम है? तो यहाँ पे आपका डी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, भाव स्तंभ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन, दक्षिण गंगोत्री स्थित है। दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? तो ये आपका हो जाएगा अंटार्कटिका। डी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। दक्षिण गंगोत्री जो है वो भारत का अंटार्कटिका में शोध स्टेशन है। ओके, तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? इन चार में से आपको बताना है कि कौन जो है वो एक गलत है। तो बच्चों अगर आप पढ़े होंगे कहीं तो आप यहाँ समझ पा रहे होंगे कि इंडिपेंडेंट जो है ना ये यहाँ पे गलत है, ठीक है। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, क्योंकि इंडिपेंडेंट जो है ना वो किनके द्वारा लिखा गया था? तो ये जो है लिखा गया है आपका मोतीलाल नेहरू के द्वारा, मोतीलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे बी आर अम्बेडकर यहाँ पे गलत यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे ए आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था? तो असम में, असम में बताना है, ठीक है। यहाँ पे असम के परिप्रेक्ष्य में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे हो जाएगा असम के मनीराम दत्त जो है वहां पे दीवान मनीराम दत्त यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आपका क्लास जो है ऑफ हो रहा है।
अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, हमें मोटिवेट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए बच्चों, क्योंकि आपके शेयर करने से क्या होता है, हमें मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लाने के लिए, ठीक है। तो चलिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पे, ट्विटर में और इंस्टाग्राम में आप हमें फॉलो कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए वंदे मातरम।